जी वेलकम है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने यूट्यूब चैनल Ahamad Technology पे। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हम NIELIT के जो ऑफिशियल सिलेबस में question paper दिए हुए हैं वो हम सोल्व कर रहे हैं। M1R5 और M2R5 का हमने सोल्व कर लिया है। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है M1 और M2 की, अगर आपका एग्ज़ाम है तो आप उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिए, जो हमारी दो वीडियो हो चुकी हैं। मोस्ट इम्पोर्टेंट question paper आपके ये हैं आपके एग्ज़ाम के लिए, खासकर जो एग्ज़ाम जुलाई 2023 में आपका होने वाला है। सेम टू सेम क्वेश्चन के साथ, ऑप्शन के साथ आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चन आता है यहाँ से, और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट आपके रिवीजन के लिए ये हैं। तो सभी बच्चे जिनका फ्यूचर में भी एग्ज़ाम है और जिनका खासकर जुलाई 2023 में एग्ज़ाम होने वाला है, इनको ज़रूर सोल्व कर लीजिए। सुबह के चार बज चुके हैं, आज है 27 जून और चार बजे सुबह ये वीडियो हम आपके लिए बना रहे हैं, क्योंकि टाइम बहुत ही कम है। आपको भी इसी तरीके से अब लग जाना है, क्योंकि टाइम की जो रफ्तार है वो बढ़ रही है, तो आपको भी मेहनत की जो रफ्तार है उसको बढ़ा देना है, ठीक है। जो बच्चे, मैं बार-बार आपसे कहता हूँ कि जो बच्चे नोट्स नहीं बना रहे हैं वो बाद में फिर पछताएंगे। अभी से अपने शॉर्ट नोट्स ज़रूर बनाइए, किसी भी मॉड्यूल के हों, चाहे पाइथन के हों, वेब डिज़ाइनिंग के हों, आईटी टूल्स के हों, किसी भी मॉड्यूल के हों, ज़रूर अपने शॉर्ट नोट्स बनाइए ताकि एग्ज़ाम के टाइम पे पढ़ के उनका रिवीजन किया जा सके। इस वीडियो में पाइथन के 100 MCQ question discuss करेंगे और जो क्वेश्चन आउटपुट वाले होंगे उन पे हम थोड़ा ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि उसके लिए एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। इस वीडियो में केवल रिवीजन आपका मैं कराऊंगा, इसको सॉल्व कराऊंगा केवल। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि जिन बच्चों ने सिलेबस कंप्लीट कर लिया है ये आपको खुद ही करना था अपने आप, लेकिन फिर भी आपके कमेंट आए कि सर सही आंसर एक बार बता दीजिए, उससे कंफर्म हो जाएगा कि सही आंसर यही है, क्योंकि इसमें आंसर दिए नहीं गए हैं तो हमें कैसे पता चलेगा कि इसका आंसर यही है। तो इसलिए मैं आपको केवल आंसर बताऊंगा यहाँ पे सही आंसर क्या है। बाकी जो क्वेश्चन थोड़ा समझाने का होगा उसको समझाऊंगा भी, लेकिन जो क्वेश्चन बड़े आउटपुट वाले होंगे उनको यहाँ पे नहीं समझाऊंगा, उसके लिए अलग से एक वीडियो बना दूंगा, क्योंकि ये वीडियो फिर लंबी हो जाएगी, कम से कम एक डेढ़ घंटे की हो जाएगी, और हमें ये च-, तीस मिनट में कम से कम ख़त्म करनी है। रिवीजन के लिए सौ क्वेश्चन है वो हमें करने हैं। क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने है। आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट आप सभी से, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ कर दीजिए, और जिन्होंने कर दिया है उनका दिल से शुक्रिया। पहला क्वेश्चन आपके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज का, which character is used in Python to make a single line comment. ये क्वेश्चन अगर हर सेट में नहीं पूछा जाता तो कुछ नहीं आता ये, ठीक है। ये लगभग एक, एक दो साल छोड़ के हर बार पूछ लिया जाता क्वेश्चन ये। तो सिंगल लाइन कमेंट के लिए आप सभी जानते भी होंगे, पाइथन के लिए तो ये फेमस क्वेश्चन है। हम हैशटैग का यूज़ करते हैं दोस्तों। ऑप्शन नंबर जो सी है इस क्वेश्चन का वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर जो सी है वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है question number two, what keyword is used in Python to raise exception. यानी कह रहा है कि रेज एक्सेप्शन के लिए किस कीवर्ड का यूज़ किया जाता है, बताइए। क्वेश्चन इंग्लिश में लिखा हुआ है, आपको इंग्लिश में ही ये लैंग्वेज समझ में आ जाएगी, मतलब आएगी जो पाइथन है, क्योंकि ये जो इसका अगर आप हिंदी में इसका मीनिंग आप निकालते हैं तो इसका आता है कि अपवाद उत्पन्न करने के लिए पाइथन में किस कीवर्ड का उपयोग किया जाता है। तो हिंदी आपको समझ में नहीं आएगी, इंग्लिश में ही क्वेश्चन पढ़ना होगा, इंग्लिश में ही समझना होगा। ऐसा नहीं है कि आपके एग्जाम में हिंदी में क्वेश्चन नहीं आएगा, ये लैंग्वेज उसकी हिंदी में नहीं होगी। हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में कंप्यूटर पे क्वेश्चन होगा, जिस लैंग्वेज में भी आपको समझ में आता है उसमें पढ़ के आप उसका आंसर लगा सकते हैं। तो इससे आप बिल्कुल बेफिक्र रहिए कि आपको इंग्लिश में ही क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ऐसा नहीं है। तो इसके लिए हम रेज ऑप्शन का यूज़ करते हैं। ऑप्शन नंबर ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे, राइज, सॉरी राइज, जो राइज ऑप्शन है ये सही आंसर हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन आपके सामने है, which one of the following is the correct extension of the Python file. Python file का एक्सटेंशन क्या है? जैसे आपका इम्प्रेस फाइल का एक्सटेंशन होता है, राइटर फाइल का एक्सटेंशन होता है, कैल्क फाइल का एक्सटेंशन होता है, जावास्क्रिप्ट फाइल का एक्सटेंशन होता है, एचटीएमएल फाइल का एक्सटेंशन होता है। उसी तरीके से आपका पाइथन फाइल का भी एक्सटेंशन होता है, और जिसका मतलब क्या होता है, डॉट पी वाई, यानी पाइथन की फाइल को हम डॉट पी वाई के साथ में सेव करते हैं। ये इसका एक्सटेंशन है, इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिए। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है, which of the following is not a valid valid set operation in Python. Python में कौन सा वैलिड सेट ऑपरेशन नहीं है? यूनियन, इंटरसेक्शन, डिफरेंस या नन ऑफ द एबव, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो कह रहा है कि कौन सा नहीं है, तो तीनों हैं बाकी, लेकिन जो ऑप्शन नंबर डी है नन ऑफ द एबव, यानी इसमें से कोई नहीं। अगर पूछता कौन सा है तो all of the above answer हो जाता, यहाँ पे डी ऑप्शन पे होना चाहिए था ऑल ऑफ द एबव, लेकिन कह रहा है कि कौन सा सेट नहीं है सेट ऑपरेशन, तो डी आपका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने है, what is the maximum possible length of an identifier. मतलब आइडेंटिफायर की मैक्सिमम लेंथ कितनी हो सकती है। हिंदी में अगर पढ़ोगे तो पहचानकर्ता की अधिकतम लंबाई कितनी हो सकती है। तो इसका सही आंसर एक ऑप्शन नंबर ए सोलह, बी पे है आठ, सी पे है बत्तीस और डी पे है नन ऑफ द एबव. बारिश बहुत तेज़ आ रही है दिल्ली में, अभी इस टाइम चार बजा हुए, चार बजे हुए हैं सुबह के, बहुत तेज़ बारिश हो रही है अभी। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। जो पाइथन है आइडेंटिफायर है, इसकी कोई भी मैक्सिमम लेंथ पॉसिबल नहीं है। आप कोई भी वेरिएबल बना के इसको देख सकते हैं अपने कंप्यूटर पे, वहाँ पे आपको इससे प्रैक्टिकली पता चल जाएगा। कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनको आपको प्रैक्टिकली करने चाहिए। बार बार आपसे कहता हूँ, अगर आपके पास कोई लैपटॉप नहीं है और आप गांव वगैरह में हैं तो यार एक लैपटॉप ज़रूर ले लीजिए। आप पर्सनल यूज़ के लिए भी आप अपने उससे सारे काम करिए। ऐसा नहीं है कि o level पास करने के लिए ही आपको कंप्यूटर चाहिए। लैपटॉप तो आज के टाइम पे आप सभी के पास अपना पर्सनल यानी पीसी होना ही चाहिए।
कोई सस्ता सा आप ले सकते हैं, दस बारह हज़ार में मिल जाएगा मार्केट में जाके आप पता कर सकते हैं। Which of the following are valid string manipulation function in Python. Question number six बताइए कि पाइथन में वैध स्ट्रिंग मैनिपुलेशन फंक्शन जो है वो कौन सा है? काउंट है, अपर है, स्ट्रिप है या नन ऑफ द अबव है। तो कह रहा है कि कौन सा है, तो इसमें तो सारे ही हैं, लेकिन यहाँ पर दिया हुआ है कि नन ऑफ द अबव यानी इसमें से कोई सा नहीं है, लेकिन ये ऑप्शन गलत हो जाएगा यहाँ पे। वैसे इसका सही आंसर तो सारे ही हो जाएगा, यानी सिक्स का ऑल ऑफ द अबव होना चाहिए था, ये मिस्टेक है यहाँ से, क्योंकि ये तीनों ही जो लिखे हुए हैं ये सारे वैलिड स्ट्रिंग मैनिपुलेशन फंक्शन है। तो सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी पे ऑल ऑफ द अबव आपके एग्जाम में आएगा अगर ये क्वेश्चन आ गया तो। सेवन नंबर क्वेश्चन है, how many keyword present in Python programming language. कहने का मतलब पाइथन प्रोग्रामिंग भाषा में कितने कीवर्ड मौजूद होते हैं। तो कितने कीवर्ड होते हैं आपको पता है तो बताइए। ए पे है बत्तीस, बी पे है सिक्सटी फोर, थर्टी थ्री या ट्वेंटी नाइन। कितने कीवर्ड होते हैं पाइथन लैंग्वेज में? तो सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तैंतीस कीवर्ड पाइथन प्रोग्रामिंग भाषा में होते हैं। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ कर दीजिए, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है ये सब चीज़ कंटेंट तैयार करने में, जब जाके आपके पास वीडियो पहुंच पाती है। तो चैनल को सब्सक्राइब करने में कोई भी बच्चा कंजूसी ना करे, प्लीज़ रिक्वेस्ट है आप सभी से। क्वेश्चन नंबर एट पे है, in which language in is Python written. सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये बार बार मैं कह रहा हूँ आपको, प्रैक्टिस यहाँ से बहुत ही अच्छी हो जाएगी आपकी। केवल प्रैक्टिस के लिए ही ये क्लास करा रहा हूँ मैं, आंसर केवल आपको बताऊँगा मैं, क्योंकि पढ़ा सब पढ़ा सब रखा है मैंने आपको। पाइथन का पूरा एक ही वीडियो में चार चैप्टर करा रखे हैं, उसके MCQ भी समझा रखे हैं, सारे फंक्शन उनके काम के हैं वो सब बता रखा है। तो इस वीडियो में ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा। पाइथन को किस लैंग्वेज में लिखा गया है, ऐसा कोई बच्चा नहीं होगा जिसको इसका आंसर नहीं पता हो। बी हो जाएगा इसका सही आंसर, पाइथन को सी लैंग्वेज में लिखा है। ये क्वेश्चन कम्युनिटी में भी डाल देता हूँ मैं, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब किया हुआ होगा तो आपको ये मिल जाते होंगे। How many control statement Python support, बताइए पाइथन कितने नियंत्रण कथनों को यानी स्टेटमेंट को सपोर्ट करता है? तीन, चार, पाँच या छः। क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर हो जाएगा आपका तीन। ये तीन कौन कौन से कंट्रोल स्टेटमेंट होते हैं? एक होता है आपका ब्रेक होता है, एक होता है आपका पास और एक होता है आपका कंटिन्यू। तो इसको लिख सकते हैं आप, अगर पूछ भी ले कि कौन सा इसमें से कंट्रोल स्टेटमेंट है, चार ऑप्शन देगा, उसमें एक हो सकता है ब्रेक, दूसरा पास, तीसरा कंटिन्यू और डी हो सकता है आपका ऑल ऑफ द अबव. तो उसका सही answer all of the above हो जाएगा, यानी तीनों के तीनों ही आपके कंट्रोल स्टेटमेंट हैं। इसका सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा।
Is Python case sensitive when dealing with identifier. अगर आपको लगता है कि कोई क्वेश्चन आपने गलत बता दिया है या किसी क्वेश्चन का आंसर ये नहीं ये होना चाहिए, तो उसको आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। उसको हम देखते हैं कि अगर वो सही है आपके हिसाब से, क्योंकि कोई क्वेश्चन बाय मिस्टेक गलत हो जाता है, क्योंकि ये NIELIT का ऑफिशियल पेपर है 2022 का, तो कोई क्वेश्चन चेंज हो गया हो, अपडेट हो गया हो, तो उसको बता सकते हैं। तो पाइथन जो है वो केस सेंसिटिव होती है कब? जब वो डील करती है आइडेंटिफायर के साथ। तो ये आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, इसको आप करेंगे यस, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर का 10 का A. Which of the following concept is not a part of Python, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। कौन सी है जो पाइथन का हिस्सा नहीं है, कौन सा कॉन्सेप्ट है? पॉइंटर, लूप्स, डायनेमिक टाइपिंग या ऑल ऑफ द अबव। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। जो पॉइंटर्स हैं ये पाइथन का हिस्सा नहीं है, ये सी लैंग्वेज में होते हैं, पाइथन में नहीं होते जो पॉइंटर्स हैं। तो सही answer option number A. Question number 12 आपके सामने है, which keyword is used for function in Python. Python में फंक्शन के लिए किस कीवर्ड का यूज़ किया जाता है? तो डेफ कीवर्ड का यूज़ करते हैं। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा, इसको सही कर लीजिए। Which of the following statement are used in exception handling in Python. Exception handling Python में मतलब किस का, किस स्टेटमेंट का यूज़ करते हैं? ट्राई का यूज़ करते हैं, एक्सपेक्ट ऑफ फाइनली, या ऑप्शन नंबर डी है आपका ऑल ऑफ द अबव। तो सभी का करते हैं, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका यहाँ पर सही आंसर। जी इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number D all of the above, यानी एक्सेप्शन हैंडलिंग के लिए पाइथन में इन सभी स्टेटमेंट्स का यूज़ किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी सही है। क्वेश्चन नंबर 14 आपके सामने है, what does pip stand for Python. मतलब पिप का मतलब क्या होता है पाइथन में? Unlimited length, all private member, members must have leading and trailing underscore, preferred install installer program या none of the above. Question number 14 का यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा क्या? Prefer installer program. PIP का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? प्रीफर्ड इंस्टॉलर प्रोग्राम, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 15 है आपके सामने, which of the following type of loop are not support in Python. कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि पाइथन में मतलब किस प्रकार के लूप पाइथन में समर्थित नहीं, यानी सपोर्ट नहीं है, बताइए, सपोर्टेड नहीं है। तो सही answer for loop, while loop, do while loop या नन ऑफ द अबव।
तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बहुत ही ईजी क्वेश्चन ये है, ये आपके सी लैंग्वेज में होते हैं। जो do while loop है ये पाइथन में सपोर्ट नहीं करते, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। सिक्सटी नंबर क्वेश्चन है आपके सामने, सोलह number question, which of the following function is a built in function in Python. Python में कौन सा है जो बिल्ट इन फंक्शन है? क्वेश्चन नंबर सोलह का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। जो प्रिंट फंक्शन है ये आपको पहले भी बता चुका हूँ मैं, ये दो तीन बार आ चुका भी है आपके एग्जाम में। तो बिल्ट इन फंक्शन ये 2023 जुलाई में भी आया है, वो सॉरी जनवरी में 2023 में और जुलाई 2022 में दोनों बार ये पूछा गया है कौन सा बिल्ट इन फंक्शन है पाइथन में। तो प्रिंट फंक्शन आपका बिल्ट इन फंक्शन है, option number B. What is the output of the following program, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ये उल्टा करके लिख देगा हेलो वर्ड को, तो सही आंसर यहाँ पर इसका ए ऑप्शन हो जाएगा। ड्रॉ ये ओल, मतलब ये उल्टा करके लिखा गया है हेलो वर्ड को, तो ऑप्शन नंबर ए सही आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा। Which of the following function convert date to corresponding time in Python, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा बताइए। कौन सा फंक्शन है जो पाइथन में डेट को संबंधित समय में परिवर्तित करता है? क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का सही आंसर क्या हो जाएगा? S T R strip time, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है यही इसका सही आंसर हो जाएगा, स्ट्रिप टाइम फंक्शन। उन्नीस number question, to start Python from the command prompt use the command, मतलब कमांड प्रॉम्प्ट से पाइथन शुरू करने के लिए किस कमांड का आप यूज़ करेंगे ये कह रहा है। तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस का सही आंसर आपका हो जाएगा पाइथन ही, जो कि इसका बिल्कुल सही आंसर भी है। बीस नंबर क्वेश्चन है, which of the following module, अपना स्कोर आप ज़रूर चेक करते रहिए। सौ क्वेश्चन इसमें हैं लगभग, क्योंकि देखिए कुछ क्वेश्चन इसमें आउटपुट के भी हैं, तो आउटपुट के कुछ क्वेश्चन बच्चों को समझ में नहीं आते हैं। तो मान लीजिए बीस बीस क्वेश्चन इसमें आउटपुट के हुए, तो इसमें जो आपका स्कोर होना चाहिए, इसमें आपका स्कोर पैंसठ प्लस होना चाहिए, साठ प्लस कम से कम आपका स्कोर इसमें होना चाहिए पाइथन के इस मॉडल पेपर में, ठीक है। अगर साठ प्लस नहीं कर रहे हो अभी तो फिर बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। पाइथन लैंग्वेज है, बहुत बच्चे इसमें फेल होते हैं हर साल। आप रिजल्ट देखते होंगे, कमेंट्स में आप देखते होंगे जब रिजल्ट आते हैं कि मैं इतने पॉइंट से फेल हो गया, इतने से हो गया। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है, जब आप फेल होते हैं तो दुख हमें ही होता है, तो इसलिए अभी से थोड़ी मेहनत कर लेंगे आप तो आपका हो जाएगा। ग्यारह सौ रुपये पर पेपर फीस लगती है, फिर आप ब्लॉक करेंगे, फिर ग्यारह सौ रुपये जाएंगे। तो NIELIT ये नहीं सोचता कि बच्चा एक नंबर से फेल है तो इसको पास कर दिया जाए और मतलब इसको निकाल दिया जाए, ऐसा नहीं करते, पॉइंटों से फेल कर देते हैं यार, मेरे हिसाब से ये गलत है। Which of the following module need to imported, ये हो चुका है। क्वेश्चन नंबर बीस नहीं हुआ है। हाँ, which of the following module need to imported to handle date time computation computation in Python, computation है। तो क्वेश्चन नंबर बीस, बीस का सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number A, date time, date time या टाइम डेट, सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका, डेट एंड वो date time. What does ये जो दिया गया है इसका कह रहा है कि इक्वलेट, ये किसके इक्वल है?
तो ये होगा आपका प्लस फाइव के इक्वल, क्योंकि ये माइनस जो फाइव है आपका पाँच बार ही चलेगा, यहाँ पर दिया गया है, हाँ प्लस फाइव दिया गया है यहाँ पे, माइनस फाइव भी है, लेकिन ये कह रहा है कि ये किसके इक्विलेट होगा, कि कब तक चलेगा, तो पाँच बार चलेगा। इसका वैसे सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, ये देखिए क्या दिया गया है यहाँ पर, इक्कीस के बाद पंद्रह कौन आता है, ये NIELIT से क्या मिस्टेक हो गई, चलो इसको भी हम एक बार कर ही लेते हैं। क्वेश्चन है आपके सामने ये रहा, बस इतना क्वेश्चन है और कुछ क्वेश्चन नहीं है। ये आप जानते होंगे इसको कैसे सॉल्व करते हैं। स्टार का मतलब यहाँ पर गुना है और बोर्ड मास का रूल आपने पढ़ा होगा, इसी तरीके से इसका भी पेमडास होता है, ठीक है। तो करना क्या है, ये जो दो लिखा है, ये जो यहाँ पर दो लिख, एक बार समझा देता हूँ, दो डबल स्टार थ्री, तो मतलब दो को गुना में लिखना है तीन बार, तो लिख लीजिए दो गुना दो गुना दो, तो दो दूनी चार दूनी आठ, यहाँ से आ गया निकल के आठ, एक बार दिखा देता हूँ, यहाँ से निकल के आ गया आठ इतने से, ठीक है जी, ये लीजिए। उसके बाद फाइव को दो बार लिखना है गुना में, क्योंकि फाइव डबल स्टार टू है, तो फाइव गुना टू, तो पाँच गुना दो कितना होता है दस, एक मिनट, हाँ दो, यहाँ से आठ आठ निकल के आ गया है इससे, एक मिनट रुक जाइए, यहाँ से आठ निकल के आ गया है, और ये जो पाँच लिखा है इसको गुना में लिखना है आपको, कितनी बार, एक बार, फाइव इंटू फाइव, एक बार आपको गुना में लिखना है, ठीक है। तो यहाँ से इसका आंसर क्या हो जाएगा, मतलब ये जो दो है, ये पाँच है, ये दो बार हो गया ना आपका, तो वो यही कह रहा है कि पाँच को दो बार लिखिए गुना पाँच इंटू पाँच, तो यहाँ से आ जाएगा निकल के आपका पच्चीस, तो पच्चीस तो ये हो गया आपका, और इधर से आपका आया था आठ, और बीच में प्लस का निशान लगा हुआ है, तो दोनों कंडीशन जुड़ जाएंगी, पच्चीस और आठ जुड़ जुड़ जाएगा, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी जो तैंतीस है वो आपका आंसर हो जाएगा, आ जाएगा, ठीक है। समझ में नहीं आया होगा तो एक बार और समझा देता हूँ आपको मैं। दो को आपको तीन बार गुना में लिखना है, दो गुना दो गुना दो, दो दूनी चार दूनी आठ, यहाँ से आ गया, और पाँच को दो बार, पाँच गुना पाँच तो पच्चीस, और आठ और पच्चीस जोड़ोगे तैंतीस हो जाएगा, बस ये सिंपल सी बात है। What will be the data type, ये कौन सा डाटा टाइप है, ये कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर बाईस में, तो ये डी हो जाएगा, integer and string, option number D is the right answer इसका। How can assertion be disabled in Python, कैसे इनको डिसेबल कर सकते हो, क्वेश्चन नंबर तेईस का आंसर बताइए आपको फटाफट, क्या आंसर होगा इसका। क्वेश्चन नंबर तेईस का सही आंसर क्या हो जाएगा, passing O when running Python, जो ऑप्शन नंबर ए है वही सही आंसर इसका यहाँ पर हो जाएगा। How is code block indentation in Python, तो ऑप्शन नंबर बी सही आंसर इसका हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस का ऑप्शन नंबर बी इंडेंटेशन के द्वारा करते हैं, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। मतलब कोड को, कोड ब्लॉक को कैसे दर्शाते हैं। ये देखिए पच्चीस नंबर क्वेश्चन पे बड़ा आउटपुट दिया गया है, लेकिन इसका सही आंसर क्या होगा वो मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप इसको रन करते हैं, एक वेरिएबल दिया गया है जिसमें ये पास की गई है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, उसके बाद इसको ये हो गया आपका द, तो इसमें हो जाएगा देखिए दस, उसके बाद लेगा दो, उसके बाद लेगा बीस, उसके बाद लेगा आपका चार, एक एक छोड़ के उसके बाद तीस, उसके बाद छः। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर क्या कि value error attempt to assign sequence of size six to standard slice of size five. तो क्वेश्चन नंबर पच्चीस का सही आंसर आपका ए ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर, इसमें आएगी एरर, ठीक है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, what is the correct command to shuffle the following list. अगर मतलब कोड वाले क्वेश्चन आपको नहीं आते हैं तो इसकी एक अलग से वीडियो बना देंगे कि ये किस तरीके से सॉल्व किए जाते हैं, क्या इसके लिए फॉर्मूलाज होते हैं। कुछ क्वेश्चन होंगे जो आपको समझ में आ सकते हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चन होंगे जो आपको समझ में नहीं आएंगे, होते हैं कुछ क्वेश्चन ऐसे भी, तो उन पर आपको ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। जो क्वेश्चन डायरेक्ट पूछे जाते हैं, जैसे सिंगल लाइन कमेंट के लिए इस तरीके से जो क्वेश्चन आते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं ऐसे भी। पाइथन के कम आएंगे, अब ज़्यादा वही आ रहे हैं क्योंकि बच्चे फेल हो रहे हैं, तो NIELIT अब सोच रहा है कि ज़्यादा हार्ड पेपर ना बनाया जाए। तो जनवरी 2023 में जो पेपर आया वो भी काफ़ी ईजी था, इतना हार्ड नहीं था। छब्बीस नंबर क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, random shuffle fruit, option number C. Which of the following statement given below is true, is are true, बताइए कौन सा है जो ट्रू है इसमें से। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, जो टपल्स होते हैं वो इम्यूटेबल होते हैं और जो लिस्ट होती है वो म्यूटेबल होती है। तो देखिए कौन से ऑप्शन पर लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर सी पर है, कह रहा है कि ट्रू कौन सी है वो बताइए। तो जो टपल्स हैं वो इम्यूटेबल मतलब ये इसमें आप परिवर्तन नहीं कर सकते, एक बार डेटा लिखने के बाद चेंज नहीं कर सकते, तो टपल्स तो वही होते हैं, लेकिन लिस्ट में आप चेंज कर सकते हैं, ये परिवर्तनशील होती है, म्यूटेबल होती हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। What is the output of the following code, ये जो फॉलोइंग कोड है यहाँ पर जो पाइथन का कोड है इसका आउटपुट क्या आएगा, इसका आउटपुट क्या निकल कर आएगा बताइए। ए बी सी डी एक वेरिएबल पास किया गया है, L equal A B C D, print कराना है ज्वाइन एल को, सही आंसर क्या आ जाएगा, ए बी सी डी ही आ जाएगा, option number C. What is the output of the Python, इसका जो आउटपुट क्या निकल कर आएगा, ये क्वेश्चन है आपके, एक मिनट, ये है क्वेश्चन। तो अगर आप टू से देखिए ये क्वेश्चन एक आपके एग्जाम में ज़रूर आएगा। क्वेश्चन कैसे आ सकता है मैं आपको बता देता हूँ एक बार। नाइन स्लैश टू आएगा तो आपका जो आंसर आएगा वो पॉइंट में देगा, मतलब दो से आप नौ को भाग करेंगे, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तीन छः, दो चौक आठ, तो फोर देगा आपको और उसके बाद डॉट लगा के ज़ीरो लगा देगा। लेकिन अगर डबल स्लैश लगा हो जैसे यहाँ पर क्वेश्चन में लगा है तो ये आपको पॉइंट नहीं देगा, भले ही आपका शेषफल बच रहा हो। तो दो से कितनी बार जाएगा, अगर नौ में भाग करेंगे तो चार बार पूरा पूरा जाएगा, तो सही आंसर भी इसका यही हो जाएगा फोर, ठीक है। इसमें पॉइंट में वैल्यू नहीं आएगी, तो ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर उनतीस का सी ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा, उम्मीद है समझ में आ गया होगा। तीस नंबर क्वेश्चन है, व्हाट इज द आउटपुट, इसका भी आउटपुट ही बताना है। इसका आउटपुट अगर आप निकालते हैं तो इसका आ जाएगा आपके सामने option number A zero two one three two four.
इकतीस नंबर क्वेश्चन भी यही है, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा बता दीजिए एक बार, अगर आपको आता है तो बता दीजिए। इकतीस नंबर क्वेश्चन का तो बी हो जाएगा इसका सही answer. What will be the output of the following Python code, ये जो पाइथन कोड दिया गया है यहाँ पर, इसका सही आंसर बताना है। ये क्वेश्चन शायद रिपीट हो गया है, ये इसमें भी इसको उल्टा करके लिख देगा हेलो वर्ड को, तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए वाला। Which of the following is not a data type in Python, Python में कौन सा डेटा टाइप नहीं है बताइए। स्ट्रिंग है, नंबर्स है, स्लाइस है या लिस्ट है? सही आंसर क्या होगा, कौन सा इसमें से डेटा टाइप नहीं है? तो सही आंसर इसका क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी। ये ऑप्शन कुछ नीचे दिए गए हैं, इसका सही आंसर है स्लाइस। जो स्लाइस है वो डेटा टाइप नहीं है। P V M is often called, P V M को और क्या कह सकते हो? पी वी एम की फुल फॉर्म क्या होती है? वर्चुअल, वर्चुअल वी से तो होता है वर्चुअल, तो पी से होता है पाइथन, वी से वर्चुअल और एम से मशीन। तो पाइथन वर्चुअल मशीन इसमें कहीं दिख रहा है? नहीं दिख रहा। पोर्टेबल वर्चुअल मशीन तो है, पाइथन वोलेटाइल मशीन है, लेकिन इसको अगर पाइथन वर्चुअल मशीन नहीं है तो पाइथन इंटरप्रेटर भी कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। विच स्टेटमेंट इज करेक्ट, कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट, करेक्ट है? List is mutable and tuple is immutable, ठीक है। List is immutable, tuple is immutable, both are mutable, both are immutable, तो गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए जो है वही सही आंसर है। जो लिस्ट होती है वो जो म्यूटेबल होती हैं, वो सॉरी म्यूटेबल होती हैं, और टपल जो है वो आपके इम्यूटेबल डेटा टाइप होते हैं। सही आंसर उसका हो जाएगा option number A. Dictionary has, dictionary में क्या होता है? की और वैल्यू के पेयर होते हैं। क्या होते हैं? की और वैल्यू के पेयर होते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा, ये याद रखिएगा। वो पूछ सकता है कि डिक्शनरी डैश, मतलब ऑप्शन ओ दे देगा आपको फिल इन द ब्लैंक्स दो कि यहाँ पर क्या आएगा और यहाँ पर क्या आएगा, तो की एंड वैल्यू आएगा option number B. The following command is substitution, substitution when multiple ifs are used. Question number सैंतीस में ये कह रहा है जब आप एकाधिक I F S जो है उसका यूज़ करते हैं तो कौन सी कमांड प्रतिस्थापन होगी बताइए। तो इसका क्या हो जाएगा भाई, क्वेश्चन नंबर सैंतीस का सही आंसर हो जाएगा आपका एलिफ, जो आपका ऑप्शन नंबर सी लिखा हुआ है यही इसका सही आंसर हो जाएगा elif. For I in range minus five zero one will run, ये कितनी बार रन होगा, कितनी बार चलेगा? तो ये आपका कितनी बार चलेगा, पाँच बार चलेगा। Minus five, minus four, minus three, minus two और माइनस वन, पाँच बार चलेगा, option number B. Which is not true, कौन सा इसमें से ट्रू नहीं है? आप कोई भी जो वेरिएबल है उसको ए बी सी डी यानी ए बी सी डी से शुरू कर सकते हैं, इसमें ठीक हो जाएगा। अंडर स्कोर से शुरू कर सकते हैं, ये भी हो जाएगा, लेकिन नंबर से शुरू नहीं कर सकते, ये आपका गलत हो जाएगा। यानी फाइव बराबर ए नहीं होगा, ए बराबर फाइव आप लिख सकते हैं। तो यही कह रहा है कि कौन सा ट्रू नहीं है, ऑप्शन नंबर टी है जो ये वाला आपका सही हो जाएगा। विच ऑफ द फॉलोइंग, उस वीडियो को जरूर देख लीजिए जो बनाई हुई है पाइथन की, एक डेढ़ घंटे की वीडियो है, कंप्लीट चैप्टर उसमें डिस्कस किए गए हैं। उसके बाद आप इस वीडियो को देखेंगे तो आपको काफ़ी अच्छा महसूस होगा।
Which of the following function is, link description में है उसका, use to find the total number of element in a NumPy array. NumPy से बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, तो इसको आप अच्छे से तैयार कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर 40 का सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? साइज हो जाएगा। क्या हो जाएगा जी? साइज इसका सही आंसर हो जाएगा। 41 नंबर क्वेश्चन है, which option are correct to create a empty set in Python. Python में एम्प्टी यानी खाली सेट क्रिएट करने के लिए क्या आप यूज़ करेंगे? तो करली ब्रैकेट का हम यूज़ करते हैं। किसका यूज़ करते हैं? करली ब्रैकेट का यूज़ करते हैं। लेकिन यहाँ पर इसका डी ऑप्शन भी सही हो जाएगा अगर सेट एस स्मॉल में होता, क्योंकि एस कैपिटल में है तो इसलिए गलत हो जाएगा। एस स्मॉल में होना चाहिए था तो ये ऑप्शन भी ठीक हो जाता, क्योंकि सही आंसर हमें ऑप्शन नंबर ए पे दिखाई दिया है, जो कि इसका सही आंसर भी होना चाहिए, तो वो ऑप्शन नंबर ए है करली ब्रैकेट। सी एस वी का फुल फॉर्म क्या है? कोमा सेपरेटेड वैल्यूज इसकी फुल फॉर्म होती है, जो कि ऑप्शन नंबर सी पे लिखा हुआ है। इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म है ये, 2023 में, ये 2022 में आई थी जुलाई में। Which of the following keyword is not reserve keyword in Python. Python में कौन सा रिजर्व कीवर्ड नहीं है? बताइए फटाफट। 43 का सही आंसर क्या होने वाला है? नन, क्लास, गो टू या नन? बताइए। तो नन तो होता है, क्लास भी होता है, लेकिन जो गो टू है ये आपका रिजर्व कीवर्ड नहीं होता, option number C. Which is the special symbol use in Python to add command. ये फिर आ गया वही, पाइथन में कमांड के लिए क्या यूज़ करते हैं? हैच का यूज़ करते हैं, option number D. 44 number question पे आउटपुट पूछ रहा है आपसे कि इसका आउटपुट क्या होगा भाई। तो इसका अगर आप आउटपुट निकालते हैं तो इसमें से आएगा आपके सामने N P array A B C या डी। क्या इसमें एरर आएगी? इसमें एरर नहीं आएगी, इसमें आएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। Following is a machine machine learning concept, बताइए कौन सा है? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Predicting image, option number C. What is the result of round 0.5 minus round minus 0.5। तो इधर से भी ज़ीरो निकलेगा आपका और इधर से भी ज़ीरो, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? 0.0, option number D. The dash function modify the original array and dash function create a new instance of the array. 47 number question में ये कह रहा है भाई कि डैश फंक्शन है जो वो मतलब ओरिजिनल एरे है उसी को मॉडिफाई करेगा, और जो डैश फंक्शन है यानी यहाँ पर क्या आएगा, जो न्यू क्रिएट कर देगा आपका एरे को। बताइए। तो रिसाइज और रिशेप दो ऑप्शन है आपके पास। पहले में आपका आ जाएगा रिसाइज और दूसरे में आपके आ जाएगा क्या, reshape, option number B.
48 नंबर पे है to create sequence of number NumPy. NumPy का मतलब न्यूमेरिकल पाइथन होता है, ये भी हर बार पूछता ही है NIELIT। Provide a function dash analogues to range that return array listed of instead है वो ऑफ लिस्ट। तो 48 नंबर क्वेश्चन का हो जाएगा क्या आपका बताइए। अरेंज है, स्पेस है, align, none of the above, arrange इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Which of the following keyword is used for Python declaration in Python language. Python declaration में कौन से कीवर्ड का यूज़ किया जाता है। 49 नंबर क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा आपका डेफ, यानी डेफ का हम यूज़ करते हैं पाइथन में डिक्लेरेशन के लिए। 50 number question, why does the name of local variable start with an underscore discord, बताइए। 50 नंबर क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, क्या होगा इसका आंसर। जो लोकल वेरिएबल है उसको अंडरस्कोर में क्या शुरू कर सकते हैं, क्या कौन से शुरू होता है वो। To identify the variable, to confuse the interpreter, it indicate a private variable of a class. तो 50 नंबर क्वेश्चन का सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 51 है आपके सामने, which of the following has the highest precedence in Python expression. तो पैरेंथेसिस की होती है सबसे ज़्यादा, सबसे पहले हम ब्रैकेट को सोल्व करते हैं, यही कह रहा है आपसे option number D. The function use to convert to date time. Question number 52 का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, टू डेट टाइम फंक्शन। तिरपन पे एक आउटपुट दिया गया है जिसका आपसे आंसर पूछा गया है, इसका अगर आप आंसर निकालोगे, एग्जीक्यूट करोगे तो ऑप्शन नंबर बी जीरो आएगा आपके सामने। देखिए 54 है आपके सामने, what will be the output, इसका भी आउटपुट ही पूछ रहा है आपसे कि इसका आउटपुट क्या आएगा। तो इसका आउटपुट आएगा यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर देखेंगे आप ध्यान से अगर क्वेश्चन में इसको तो आप क्वेश्चन से ही सही कर सकते हैं। यहाँ पर क्या पास किया गया है, करली ब्रैकेट है, ठीक है, तो यहाँ पर डिक्शनरी है, तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ये करली ब्रैकेट इसमें ही है सी वाले में। What is the expression the return the Z N base, मतलब ये क्या रिटर्न करेगा ये आपसे कह रहा है। क्वेश्चन नंबर पचपन, पचपन का सही आंसर भाई हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। छप्पन नंबर है, what's the main difference between Python list and tuple. Python list में और टपल में सबसे बड़ा अंतर क्या है। List are mutable and tuple are immutable, option number D हमने पढ़ा तो यही हमें सही आंसर भी लगा, option number D is the right answer. How do you assign a tuple of length 1 से लेके to the variable A. Click all the click वो sorry check all that are correct, मतलब चेक करिए सारे। क्वेश्चन नंबर सत्तावन का सही आंसर क्या होगा, तो ए इक्वल 1, यही इसका सही आंसर है। What is the printed when the following code is run, कैसे ये रन होगा ये कह रहा है। तो 58 का हो जाएगा डी, ये सारे करके देखे थे तभी बता रहा हूँ आपको। Which of the following file format are followed allowed sorry allowed to store data through Python programming, video file, audio file, text file या बाइनरी फाइल। उनसठ नंबर क्वेश्चन में क्या हो जाएगा आपका? टेक्स्ट फाइल और बाइनरी फाइल दोनों ही इसका आंसर वैसे होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर अभी जो एक आंसर चूज करने के लिए कह रहा है वो टेक्स्ट फाइल हो जाएगा, option number C. To open a new to open a file in Python language dash function is use, किस फंक्शन का यूज़ करते हैं? तो ओपन फंक्शन का यूज़ करते हैं, ऑप्शन नंबर सी है। ये क्वेश्चन जुलाई या जनवरी वाले में आया है। फिर कह रहा है आपसे I if we do not specify file mode while opening a file the file will open in dash mode. तो किस मोड में यदि फाइल मौजूद नहीं है तो किस में वो फाइल है वो ओपन होगी? ये जनवरी 2023 वाले में आया था। रीड, राइट, अपेंड या will give an error, या इसमें एरर आएगी। 61 का आपका हो जाएगा कि वो रीड इसमें खुलेगी आपकी, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, इसका आपका क्या हो जाएगा जी, ए हो जाएगा। 62 में भी आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, इसका सही आंसर क्या होगा तो समझ में ही नहीं आएगा आपको। ये क्वेश्चन तो अब तक मेरे हिसाब से पूछा भी नहीं गया है, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं वैसे। आंसर इसका बता देता हूँ, ऑप्शन नंबर डी है। 63, in which format binary file contains information. 63 में ये कह रहा है आपसे कि बाइनरी फाइल में किस तरह की जानकारी होती है, बताइए। Zebra way, quick response code, same format in which the data is held in memory या A S C double I format. तो A S C double I format जो है इसकी फुल फॉर्म क्या होती है एस सी डबल आई की? American standard code for information interchange. सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर जो सी वाला है, same format in which the data is held in memory. ठीक है, तो मतलब जिस तरीके से मेमोरी में रखी जाती है उसी तरीके से होता है ये। 64 पे है, to read all contents from the file object file at once we many use. 64 का क्या हो जाएगा? File read function, option number C वाला जो है यही इसका सही आंसर है। What is the easier for a program to read and write. मैं मेरे को कम से कम ये तो लगता ही है कि जिन बच्चों ने थोड़ी भी मेहनत की है वो इसमें कर जाएंगे, 60 क्वेश्चन तो कम से कम वो सही कर ही लेंगे इसमें। और ये रिवीजन के लिए मैंने आपको दिया था कि इससे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, लेकिन ये आपसे पता नहीं सॉल्व नहीं हुआ, या कुछ बच्चों को ये लगता है कि सही आंसर आप एक बार बता दीजिए, उससे आपको भी अंदाज़ हो जाएगा कि आपके कितने सही हुए हैं। तो इसलिए मैं आपको ये सॉल्व भी करा रहा हूँ, क्योंकि पहले दो कम से कम मैंने करा दिए थे। 65 का सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन नंबर बी, जो 65 का बी है टेक्स्ट फाइल, वो सही आंसर भी इसका हो जाएगा। मतलब किसी प्रोग्राम के लिए पढ़ना और लिखना क्या आसान है, तो टेक्स्ट फाइल।
Read lines function will return, read lines function क्या रिटर्न करेगा? एक होता है रीड लाइंस और एक होता है रीड लाइंस, ये सभी को रिटर्न करता है, सभी लाइन को। तो रीड लाइन फंक्शन क्या रिटर्न करेगा? 66 का सही आंसर हो जाएगा लिस्ट ऑफ लाइंस। क्या हो जाएगा जी? लिस्ट ऑफ लाइंस ये आपको रिटर्न करेगा। तो 66 आपका सही आंसर हो जाएगा option number C. Which of the following file mode does return file data and append new data? तो 67 का सही आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर ए वाला यहाँ पर सही हो जाएगा। Which of the following function is use to write list of string in a file? तो राइट फंक्शन का यूज़ करोगे, राइट लाइन का या राइट लाइंस का या राइट ऑल का, कौन सा आंसर इस चारों में से सही है ये आपको बताना है। 68 नंबर क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, write lines का हम यूज़ करते हैं, सी वाला जो है वो आपका सही आंसर भी हो जाएगा। यानी लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग को लिखने के लिए किस फंक्शन का यूज़ करते हैं यही कह रहा है। Command to write a list in a file, मतलब command to write a list in a file, किसी फाइल में सूचना लिखने लिखने का आदेश है। राइट, राइट लाइंस, ये तो शायद रिपीट हो गया है। 69 का यहाँ पर अभी तो बताया मैंने आपको, सी हो जाएगा। अगर आप देखते हैं तो सेम क्वेश्चन सही है, ये कमांड हटाएंगे तो। Write a list in a file, बताइए क्वेश्चन नंबर 70, किसी फाइल में एक सूची है, कैसे? 70 नंबर का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, इसका भी राइट लाइन से हो जाएगा भाई। Which of the following would not work as a variable name? A len, length या एक्स। तो 71 का हो जाएगा आपका option number B, len function. फिर है आपके सामने which of the following method create a new array object that looks at the at the same data, view, copy, paste या all of the mention. 72 question में ये कह रहा है आपसे कि ऐसी कौन सी विधि है, कौन सा ऐसा मेथड है, यहाँ पर पढ़ते हैं आप, जो एक नई ऑब्जेक्ट बनाती है जो समान डेटा को देखती है। तो 72 का इसमें होना चाहिए क्या? व्यू, कॉपी, पेस्ट या ऑल ऑफ द मेंशन, ये जो सारे सही हो जाएंगे तो व्यू हो जाएगा इसका सही आंसर दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए है view. Which keyword is used for function, function के लिए किस कीवर्ड का यूज करते हैं? तो डेफ कीवर्ड का यूज करते हैं। ए पे भी डेफ है, पी पे भी डेफ है, तो किसी के साथ भी जा सकते हैं, ए और बी, ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा डेफ सही। NumPy array can be, NumPy array क्या कर सकता है? 74 नंबर क्वेश्चन का इंडेक्स्ड, स्लाइस, इटीरिएटेड या all of the mention above. Question number 74 का डी हो जाएगा सही आंसर, यानी सारे के सारे सही हैं। What of the following is the use of function in Python, इसका क्या हो जाएगा बताइए। 75 नंबर क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? They are reusable, option number A.
What is the purpose of Python in NumPy in Python, मतलब नमपाई का पर्पज़ क्या है, उद्देश्य क्या है। तो 76 का क्या हो जाएगा, to do numerical calculation, to do इस पे वो साइंटिफिक कंप्यूटिंग। तो ए और बी तो दोनों ही सही हो जाएंगे इसके, तो option number C, A and B दोनों। What will be the output, इस क्वेश्चन का आउटपुट क्या आएगा, 77 का अगर आप आउटपुट निकालते हैं तो 432 आपके सामने यहाँ पर निकल कर आएगा। What will be the output of the following Python code, ये जो पाइथन कोड दिया गया है, from NumPy import random x equal random dot randint hundred, print कराना है आपको एक्स को। तो ये कह रहा है कि मतलब कितनी आएंगी, तो रैंडम मतलब 100 से नीचे की सभी वैल्यू लेगा, तो 100 के नीचे की सारी वैल्यू लिखी हुई है यहाँ पे, तो कोई सी भी हो सकती है, इसमें कह नहीं सकते, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। What will be the output of the following Python code, 79 में कह रहा है कि इसका सही आंसर क्या होगा, अगर आप इसको एग्जीक्यूट करके देखते हैं तो इसका आ जाएगा आपका 9996, option number C. Which of the following is not a decision making statement, कौन सा है जो डिसीजन मेकिंग स्टेटमेंट इसमें से नहीं है, है और नहीं वाले में आप कंफ्यूजन मत लेना, ये देख लेना, घुमाता है इस तरीके से। तो सही आंसर इसका क्या हो जाएगा आपका, फोर स्टेटमेंट जो है वो डिसीजन स्टेटमेंट नहीं है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नमपाई स्टैंड फॉर, नमपाई का फुल फॉर्म होता है numerical Python, option number B पे है, साफ साफ लिखा है numerical Python. What keyword would you use to add a add an alternative condition to an if statement. 82 number question में ये कह रहा है यदि कथन में वैकल्पिक शर्त जोड़ने के लिए आप किस कीवर्ड का यूज़ करेंगे, ऐड बताइए, अल्टरनेटिव कंडीशन जोड़ने के लिए। तो ये तो शायद मैंने आपको बताया भी था दोस्तों, एलिफ का या एल्स if का यूज़ करेंगे। ऑप्शन नंबर बी और सी में से ही इसका एक आंसर होना चाहिए। आपको क्या लगता है बताइए। तो बताया था ना मैंने आपको, एलिफ का यूज़ करते हैं, option number C. What error will occur when you execute execute the following code, mango और एप्पल। तो इसमें कौन सी एरर आएगी, कह रहा है एरर भी कई तरीके की होती है, तो इसमें नेम एरर आएगी, सिंटैक्स एरर, टाइप एरर या वैल्यू एरर। तो 83 में क्या आएगा आंसर आपको बताना है। इसमें आएगी आपकी क्या, नेम की एरर आएगी, एट इसमें सिंटैक्स एरर नहीं, नेम एरर आएगी। Execution of statement in dash construct depend on a conditional और condition test, selection, sequence, iteration या रिपीटिशन। तो 84 का सही आंसर क्या हो जाएगा आपका, option number A, selection is the right answer. The most important object defined in Python is n dimension dimensional array type called, उसको क्या कहते हैं, तो उसको एन डी एरे कहते हैं। क्या कहते हैं उसको, एन डी एरे कहते हैं, option number B.
86 में which of the following is the right way to a call a function, बताइए। 86 में ये कह रहा है कि किसी फंक्शन को कॉल करने का सही तरीका क्या है। तो सही तरीका क्या है, फंक्शन लिखोगे फिर उसका नाम, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इजी क्वेश्चन है। Which among the following statement is false, कौन सा है जो गलत है बताइए, कौन सा है इसमें से स्टेटमेंट कौन सा है जो फॉल्स है। तो 87 का N D R is known as the axis array, क्या ये गलत हो जाएगा। In NumPy dimension are called axis, NumPy main objective the, तो इसमें 87 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका। N D R is known as the axis array, N D R को एक्सिस एरे भी कहते हैं, ये गलत है। What will be the output of the code, इसका आउटपुट क्या आएगा, कोड तो दिया ही नहीं, तो आंसर क्या बताएं, ये कहोगे तो इसको छोड़ो। 89 which of the following set the size of the buffer used in offence, बताइए। 89 का सही आंसर क्या होगा, 89 का सही आंसर क्या निकल कर आएगा, set buff size size, option number C जो है वही आपका सही आंसर होगा। What is Fortran order in NumPy, इसका मतलब ऑर्डर क्या होगा बताइए। नमपाई सारणी की विशेषताएं 91 पे है, 92 पे नमपाई डेवलप्ड बाय नमपाई किसने बनाया, तो 90 वाला क्वेश्चन आप पढ़िए एक बार, नमपाई में फोर्ट्रॉन ऑर्डर क्या है ये कह रहा है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, reshaping regarding column major order, option number B जो है वो सही आंसर हो जाएगा। What are the attribute of NumPy array, मतलब नमपाई एरे की विशेषता क्या है, तो 91 का हो जाएगा क्या आपका option number A, shape, D type और ndim, N dimension. NumPy developed by, जो नमपाई है वो किसके द्वारा डेवलप किया गया है नमपाई का विकास, तो ऑप्शन नंबर जो बी है ट्रेविस ओलिफेंट, ये इसका सही आंसर हो जाएगा Oliphant. 93 how we can change the shape of the NumPy array in Python, कैसे चेंज कर सकते हो आप नमपाई एरे में, तो इसका हो जाएगा by reshape function, option number B. What is the range of unit 32 data type, इसका हो जाएगा क्या ऑप्शन नंबर डी, 32 का ये होता है। How install NumPy in system, कैसे आप इंस्टॉल करोगे पाइथन को, नमपाई को बताइए सिस्टम में, तो नमपाई को कैसे इंस्टॉल करते हैं आप जानते हैं या नहीं जानते, तो pip install python NumPy, option number pip install NumPy या पिप इंस्टॉल पाइथन नमपाई, तो 95 का सी हो जाएगा, pip install NumPy, option number C.
How to import NumPy module, कैसे इंपोर्ट करोगे नमपाई मॉड्यूल को? 96 का सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number D, all of the above. सभी के द्वारा कर सकते, इसका तो द्वारा हो सकता है, यही आंसर भी लग रहा था, लेकिन बाकी के भी सही हो जाएंगे। Import NumPy as my NumPy या import NumPy as N P, option number C भी सही है, सारे सही है, ऑप्शन नंबर डी आंसर हो जाएगा। पाइथन यूज, पाइथन क्या यूज़ करता है? Interpreter, option number C. How to import NumPy in module, कैसे इंपोर्ट करोगे? तो ये अभी आपको बताया है, रिपीट हो गया, option number T. Python use interpreter और सी बी एस का full form comma separated values, option number C. तो ये आपका question paper python का सोल्व करा दिया है मैंने, 100 MCQ इसमें डिस्कस करें। अपना स्कोर चेक कर लेंगे, 60 क्वेश्चन भी आप सही कर पा रहे हो, 60 से ज़्यादा ही होने चाहिए आपके, लगभग 60 प्लस स्कोर अगर आपका इस question paper में है अभी तो ठीक है, बाकी और पढ़ते रहिए आप, वो आपका और हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका है, फिर आपका आईओटी का ये करवा दूंगा मैं आपका। मैक, मैक की पूछ रहा है कि मैक कितने बिट्स का होता है, तो 48 बिट्स का। मैक की full form, media access control. आज के लिए आपका होमवर्क क्वेश्चन, ये जो फर्स्ट क्वेश्चन है इसका सही आंसर आपको कमेंट करना है सभी बच्चों को, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और प्लीज़ रिक्वेस्ट है लाइक कर दीजिए वीडियो को, जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।